हेलो गाइस, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम बात करेंगे ग्लोमस ट्यूमर की। तो आप देख सकते हैं ये ग्लोमस ट्यूमर है, कुछ इस तरीके से इसकी रचना होती है। तो ये जनरली पिंक कलर का हो सकता है या पर्पल कलर का हो सकता है और ये नाखून में होता है। नाखून का ये जो डिस्टल, ये तो है इसका प्रॉक्सिमल एरिया, ये इसका है डिस्टल एरिया। तो ये दोनों एरिया पर हो सकता है। और इसका जो नाम है इसको कहते हैं ग्लोमस ट्यूमर। तो गाइस ये है ग्लोमस ट्यूमर। तो ये होता कहाँ है? ग्लोमस बॉडी पर होता है या और ये सब लिंगुअल बॉडी पर भी होता है, यानी कि जो ग्लोमस साइट है और जो सबलिंगुअल साइट है ये दोनों जगह पर होता है। तो आइए हम इसके बारे में विस्तृत में बातचीत करते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप ट्यूमर को देख देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से ऐसे होता है। यह है ट्यूमर। तो अगर इसको काट करके हिस्टोपैथोलॉजिकली देखा जाएगा तो इसमें नोड्यूल्स मिलते हैं, डर्मल नोड्यूल्स मिलते हैं। इसमें जो होता है वो डर्मल नोड्यूल मिलते हैं। इसका अगर हिस्टोपैथोलॉजी हम काट के देखते हैं तो इसमें डर्मल नोड्यूल मिलते हैं। और साथ ही साथ ये बिनाइन नियोप्लाज्म का होता है। ये जो ट्यूमर है वो बिनाइन नियोप्लाज्म का है। तो ये मतलब इसमें दर्द भी हो सकता है। और जो ये आर्टरी और वीनस कम्युनिकेशन करते हैं, यानी कि जहाँ पे धमनी और सिरा मिलते हैं, ये उसके कम्युनिकेशन को प्रभावित करता है ये ट्यूमर। तो साथ ही साथ जो उंगली होती है, उंगली का ये जो हिस्सा है जिसको कहते हैं कि डिस्टल एरिया, ये थर्मो रेगुलेशन का काम करता है, थर्मो रेगुलेशंस। तो अगर ये ट्यूमर हो जाता है तो उंगली का जो थर्मो रेगुलेटरी सेंसर है वो कमज़ोर हो जाता है, तो थर्मो रेगुलेशन की कैपेसिटी उसमें प्रभावित होती है, क्योंकि जो आर्टरी वेन का कम्युनिकेशन है ये भी प्रभावित होता है। और गाइस जब ये ट्यूमर होता है तो मतलब कि जो ये डिस्टल एरिया है और जो प्रॉक्सिमल एरिया है दोनों प्रभावित होती हैं और नाखून का जो विकास यहाँ तक होना चाहिए नाखून, ये विकसित नहीं हो पाता है। हम्म, ये विकसित नहीं होता सही से, टूट जाता है, ऐसे छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाता है, जैसे मजबूती इसमें नहीं होती है। किसी चीज़ को अगर पकड़ेंगे तो वो टूट जाता है, उसके अंदर मजबूती नहीं होती है। तो गाइस ये फिंगर टिप्स में होते हैं और जब ये जनरली कठोर भी होते हैं, कभी-कभी ये सॉलिड होते हैं, कभी-कभी ये सेमी सॉलिड होते हैं। तो जब ये सॉलिड मोड में होते हैं तो उसमें क्या होता है कि हाई वैस्कुलेचर्स होते हैं, हाई वैस्कुलेचर होते हैं। तो हाई वैस्कुलेचर होते हैं और साथ में जो इसमें स्कैंट मसल्स आ जाते हैं, इसमें स्कैंट मसल्स होते हैं, हाई वैस्कुलेचर होता है और स्कैंट मसल सेल्स आ जाती हैं। तो ग्लोमस ट्यूमर में जो कठोर ट्यूमर इसमें बनने लगता है, इसके बाद जो ग्लोमेंजियोमा ट्यूमर ये में बदल जाता है, बाद में ये ग्लोमेंजियोमा में बदल जाता है। तो ये काफ़ी घातक होता है और इसका काफ़ी लंबा इलाज चलता है। ये डर्मेटोलॉजी में इसके बारे में विस्तृत में स्टडी की जाती है। तो जो ये विकास आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये इसका जो डेवलपमेंट है इधर नहीं हो रहा है, यहीं से टूट जाते हैं, ऐसे कलर बना लेते हैं और ये अलग-अलग रूपों में होता है। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से, कुछ इस तरीके से इसका जो रंग है वो बदल चुका है। ये देखिए वो ये, ये कलर चेंज हो गया है और ये, ये हिस्सा टूट जाता है, ये बहुत कमज़ोर होते हैं। तो इसके एमआरआई है, इसमें जब जांच की जाती है तो इसमें ये जो फिंगर टिप्स हैं, ख़ास तौर से ये, ये जो नेल प्लेट और नेल, नेल बेड्स लगे होते हैं, तो एमआरआई है, एमआरआई जैसी इमेजिंग्स हैं और सीटी है, नॉन कंट्रास्ट सीटी है, एनसीसीटी है, नॉन कंट्रास्ट है, एमआरआई जैसे टेस्ट के जरिए इसका प्रिसाइज एनाटॉमिकल लोकेशन देखा जाता है। प्रिसाइज एनाटॉमिकल लोकेशंस, इसका प्रिसाइज एनाटॉमिकल लोकेशन देखने के बाद इसको सर्जिकल रिजेक्शन किया जाता है, इसको सर्जरी करके कट करके इसको बाहर निकाल दिया जाता है और ट्रीटमेंट चलता है और ये ठीक हो जाता है। दोस्तों जो रेडियोलॉजिकल, जो रेडियोलॉजिकल टेस्टेज होते हैं, यानी कि जो एमआरआई है और नॉन कंट्रास्ट सीटी है, तो इसमें इससे प्रिसाइज एनाटॉमिकल लोकेशन देखते हैं कितना बड़ा है, कहाँ पे है, कैसे कट करेंगे, कितने अंदर तक उसको इंसीजन करना पड़ेगा, ये सारी जानकारी एमआरआई या नॉन कंट्रास्ट सीटी से मिलती है। तो उसके बाद इसका रिजेक्शन कर दिया जाता है, सर्जिकल प्रोसीजर लगते हैं और ये जनरली दवा से ठीक नहीं होता है, इसमें थोड़ा से सर्जरी की जाती है, माइनर सर्जरी होती है, छोटी सी सर्जरी होती है और ये ठीक हो जाते हैं। Thank you दोस्तों।